एक दम सच्ची घटना से इस्पायड प्रीरित है पहले ही बोल देता हूं जो कहानी मैं सुनाने जा रहा हूं वो सच्ची घटनाओं से प्रेदित नहीं है सची घटना ही है एक्जेक्ट सची घटना और यह रियल गोस्टोरी रियल इंसिडेंट जो मैंने देखा अपनी आँखों के सामने और उस इंसिडेंट में मैं भी इन्वाल था ठीक है आजएए बात है गर्मियों के छुटियों की और मैं रहा होंगा कोई एट्थ या नाइंत क्लास में और मेरे से चार साल छोटा मेरा छोटा भाई है तो वह रहा होगा सर फोर्थ फिफ्थ में ठीक है एक्जेक्ट नहीं पता है फोर्थ फिफ्थ में रहा होगा तो हम लोग गए वे थे अपनी भुवाजी के घर और जैसा कि आप जानते हो सर अप साल बहुत मेरी बात से रिलेट कर पाएंगे कि बहुत सारे घेर एसे बने होते हैं और बीच में एक ओपन स्पेस होती है किनली वहां पर पीपल का पेड़ होता है कुछ गाउं में कुछ जगा में खाली उता है तो हम लोग दोनों बहाई गए होए थे अपने भुवाजी के घर पे ठीक है और भुवाजी का भी लड़का है जो कि छोटे वाली भाई की उमर का था एकदम उससे उसकी एज एकदम मैच होती थी ठीक है आप समझ पाएंगे कि छोटे बच्चों की जब एज एक दूसरे से मैच होती है तो उनसे उनकी फ्र ठीक है बीच में open space होता है ठीक है जनरली कुछ गाव में इसको चौपाल बोला जाता है जहां पर बुड़े बुजर्ग लोग ठीक है एक छोटी सी जिसको बोलते हैं चौकी वो बनी होती है जिस पर बैटकर बुड़े बुजर्ग लोग जो हैं वो पत्ते खिलते हैं वह बुड़े गाम में या भुआजी के गाम में एकदम वह सपाट था वहां पर कुछ भी नहीं बना हुआ था जब हम पहले गए इस बार जब हम गए तो पता चला कि यहां पर इस एरिया को पूरा उक्यूपाई नहीं किया बड़ यह बिलकुल एकदम बीच ओ बीच ताइप में यहां पर एक घर बना हुआ था और घर और वह भी नूली कंस्ट्रक्टेड जब पहले गए थे तो यह वाले चीज एकदम खाली होती थी फिर हमारा इतना अक्षा चक्कर लगता नहीं था तो आप ऐसा जो कि डिट दो साल बाद में गए होंगे तो फिर हमें वहां बाचने वाले थे तब मैंने यह तो अपना यहां पर क्रिकेट ग्राउंड हुआ करता था मैं तो यह क्रिकेट ग्राउंड का पूरा इसने स्पेस ऑक्यूपाई कर दिया हमारा पूरा पिछ खराब कर दी अब कहां खेलेंगे नने मुने तैंदूलकर कोली और यह सब कहां तो बड़ा ही मतलब डिस सटिस्फाइस हुए गए अंदर गए ठीक है चाय पानी जो भी होता है वह पीना पाना ठीक है वह स्टार्ट किया बाते हुई फिर बचों क्या होता है बहुत जल्दी ही खेलने का मन करता है बागी बड़े लोग तो क्या है बैठके बाते कर रहे ह आपस में उनी में उनका इंजॉयमेंट हो जाए आया ना है ठीक है हमारा गया था वह चोटा भाई बहाजी का लड़का आस्पडोस के सब टोली एकदम तयार बोले आ जाईए भीया लगाए विकेट्स ठीक है और खेलना चुरू कीजिए यह लगाई हमने छे विक्टे वा सब लोग खेल रहे थे। ठीक है अच्छा खेलने में इसमें एक और दिखती वह भी समझी ज़रा में इस घर के चारों तरफ इस गर के चारो तरफ कुछ-कुछ लोग रह रहे थे कुछ-कुछ लोग मतलब जो जिनके पास घर नहीं होता बिचारे जिनको जहां जगा मिलती है वो उसको अक्यूपाई कर लेते हैं ठीक है अब वो कबजा है कि नहीं है मैं उस डिटेल में नहीं जा रहा हूं हां जिनके पास घर नहीं होता जो अपने टेंट तानकर वहां पर रहते हैं उन लोगों ने चारो तरफ से इसको घे रखा था जहां से एंट्री थी वो छोड़ दो बस बागी चारो तरफ से घे रखा था उनकी जो चोटी-चोटी बक्रियां है वो बांध रखी है उनके पास जो जिस सफीशन स्पेस थी खेलने के लिए बढ़ा एक वन में था ना यार पहले खाली को अगरता कितना मज़ा आता था अब जो है यह तो भीया गड़बड होगी और इसके आसपास भी लोग हैं हमने खेलना स्टार्ट किया खेलते गए चौके छके ठीक है रोना पीटना नहीं ख साथार लड़की खेल रहे थे वो सारे साथाट में से सिरफ एक था जो मेरी एज का था बाकी सब यह चिंटू गंडी थे छोटे चार-चार साल छोटे पांच-पांच-बांच-बांच-3-3 साल चोटे तो इनको बहुत इनके यह मारा जाओ लेकर आओ तो मैं खेल रहा था और काफी देर से मैं खेली जा रहा था एक बॉल मैंने मारी वो गई इस घर के अंदर ठीक है आया ना चोटा भाई जो है बहाजी का लड़का वो गया अंदर बॉल ले आया हमने खेलना स्टार्ट किया वापिस केलने लगे शाम हो गई क्योंकि हम एक तो पहुंचे लेट दोफायर में पहुंचे थे और फिर ऐसे करते करते शाम हो गई फिर जो है यह वाले जो खेल होते अगली क्रिकेट जो हता है यह सिरफ एक ही मुवमेंट पर जाकर बंद होता है जब लाइट डिम हो जाती है क्योंकि आपके पास लाइट की फैसिलीटी नहीं है ठीक है आया मंसब्सदब्स जिसकी जिसकी होती हो बनवाई गई मेरी मन पसंद यह कड़ी है है कड़ी बनी और कुछ सा जो भी मppली खाने के लिए रखा गया अब जब वहाजी का लड़का है उसने खाना खाया तो उसको सकता है ज़्सके अपने विचार होते हैं इहां हो सकता है ज्यादा खेल दिया होगा अंदर से श्रीर घ्रम होगा उल्टी आगी होगा उल्टी करने की कुछ देर बात में वो लेट गया तो इसको बहुत तेज जिस वह बोलते हम सदन तब्यत खराब एक दम बूरी हालत होगी समझ मैं जनरल तब्यत खराब मतलब कि हाँ आपको खांसी जुखाम है घर वाले बोलते हैं लेट यह दवाई है सोजा अब पहले तो उसको यह reaction मिला था कि को बाद में खालेना शाम को खालेना रात को खालेना और तब्यत मुझे आज भी वह मतलब एक दम बोलते हैं इंसिडेंट एज काफी बढ़ गई है याद नहीं है यह पता है कि वह घूम रहा था और उसका शरीर लाल था लाल समझ रहे हो जब आप वो बुखा चड़ता है तो यह हिस्सा यह कान हाथ लाल या काले पढ़ने ल यह बाहर से कुछ करके आएं और रिस्पॉंसिबिलिटी मेरे प्यानी थी क्योंकि मैं उनमें सबसे बड़ा था तो मैं गा यार यह मैं लपेटा जाओंगा बिना बात कि मैंने कुछ नहीं किया आपके दरवाजे के बिल्कुल सामने खेल रहे थे अब आपने हमें देखा ह भी थे कि इस घर में क्या अगरवड है हमें कुछ नहीं पता था हां जब उस कंस्ट्रक्शन वाले घर को देखा तो जितनी मेरी समझदारी थी उसमें से मुझे नेगेटिव वाइब सी आ ली थी वे वह घर पूरा खाली पड़ा था पूरा खाली मतलब कि आपने कंस्ट्र वाली फीलिंग आ रही थी और दूसरा उसके अंदर कोई था नहीं उसको चारो तरफ से यह जो बंजारे होते हैं जो भी होते हैं जिनके पास घर नहीं होता विचारे जो जहां घर मिलता है जगा मिलती है वहां पर रहने लग जाते हैं तो उन्होंने उसको तो हां मैंने का या अब इसकी तब्याइज जदा खराब है अगर इसका कुछ इससे लेना देना नहीं जब तक कोई आइडिया नहीं था दिमाग में की चल क्या रहा है एक बार मैंने एक शॉट मारा था बॉल अंदर गई थी यह बॉल लेकर बापी स भार आया है था बस बाक अपरी की एज की एक अंटी थी उन्होंने बॉल मेही तरफ वापिस फेकी और मैं वो बॉल लेके बाहर आगे है ना भाई साथ इसके बाद में जो भॉजी ने बोला बुकार उसको क्या मुझे भी चड़िया बोले बिटा उसके अंदर कोई अंटी नहीं रहती अब उसने बोला कि नहीं ममी मैं सही बोल रहा हूं उसने बोल मैं रहता वहां कोई रहता ही नहीं बेसिकली यह गाओं की पुराने लोगों की disputed जमीन है जिस पर एक इंसान ने कभजा कर रखा है उसने उसने गाउं के खिलाफ जाकर वहां पर construction भी करवा दी जिस पर construction करवाई है उसके नीचे किसी की आप बोल सकते हो कि कि वहां पर किसी को पहले और आने टाइम पर दफनाया गया होगा मतलब ठीक है यहां पर दो तीन परिवारों की लेंड डिस्प्यूटिड थी एक ही बार ऐसा होता है कि बहुत टाइम से एक जमीन पड़ी है उसको दो तीन परिवारों ने काफे साल तक नहीं समभला किसी एक तो यह से घर बीगार और उसके नीचे किसी को दफनाया गया होगा और जिसको परिवारों में से कोई लेड़ी थी जिसकी मौत जो है वो पुराने अपई पुरानी कहानिया है जो वह सही कारण की वजहसे नहीं हुई हो गया जो भी और यहे वह इन रहा होगा है तो बोले हाँ आप उस घर को अगर ध्यान से देखो कि बहुजी नहीं समझाए ध्यान से देखो उसमें क्रैक्स आयों है जबकि अभी नया नया बनाए बोले जब इस घर का कंस्ट्रक्शन हो रहा था तो मजदूर रोज दिन बोलते थे कि इसके अंदर कुछ अजीब है कि आप लेंटर समझते हैं कि लेंटर जब बेश त्यार हो जाता है पीलर खड़े करके इस पर चट लगाई जाती है चट लगाने से पहले लोए का एक केस यहां पर सजाए जाता है और उसके बीच में यहां पर लकडी के बहुत सारी बीम लगाया जाते ताकि इस पर टिक जा जाता तो बुले कि वह जो तुझे अंदर दिखाई दे रही थी या अंदर तुझे जो जुस्तर त्य तरफ बोल फैंकी वो अंटी नहीं थी भीटा और वो बोले वह अंटी जो है उस घर में रहे हैं अब सिंपल सी कहानी है जब आपने अपनी ओकात से बाहर का सपना तो फिर तो तू बाकी लोगों को जीतने का मौका दे रहा है और बहुत ही गलत बात है और यह एटिट्यूट रखेगा पूरी लाइफ में तो घरवालोग अब उसको देखिए कहानी सुनके दुए मुझे बुखा चड़ने लगा मैं अरे भाई अगर यहां पर गली पॉइंट पर मेरी फिल्डिंग लगी होती मैं चला जाता तो यह फच जाते अभी बच गए बहुत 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 अचा अब यह बात सुन रहे है साथ में रात को वक्त है खाना वाना रात होने को आई है मन भी कर रहा है एक और अंटी की तरफ देखें एंटी थोड़ा वे वेव करें फिर हा थोड़ा- соверш दर भी लग रहा भाही साथ जी वाजी ने वही जो पुराने गाम के तरीके होते हैं क्योंकि दभाई वगरा देखे देख ली थे उससे हो नी रहा था मंदिर में गए मध्या वहाँ पर विभूती होती है आम घुखुती जो रखी होती है हनवान जी के चर्णों में लगाई चोड़े बाई के माते पर हम सबके दूद पिलाया अनमान चलिशा का पाट घर में हुआ बोले सो जाओ तो वह उठें एकदम टंटना टंटन टंटन टारा सब एकदम बापिस है बोले अब फिर खेलने चलते मैं अब यहां नहीं खेलेंगे अब खेलेंगे जाकि खेत में तो इस दे रियल इंसिदेंट जब भी आपकी कभी हां तो फिर भाजी नीवी समझायागी हां बोले मतलब आपस में बात करें हम सुन रहे थे माहल थोड़ा टेंस हो गया है अंटी यहीं से बॉल फैंकर एंटी आगी तो तो गड़बड हो जाता है जब आप अचानल किसी ने जय बजरंग बली घर के आसपास ना खेलें जहां पर बॉल अंदर जाने पर आपको वह बॉल लानी थोड़ी महंगी पड़े ठीक है